पूरे देश भर में आज़ादी की अमृत महोत्सव पालन किया जा रहा है। आज़ादी की 75 इयर्स सेलिब्रेट करने के लिए। लोग सोशल मीडिया पे अपना अपना डीपी चेंज कर रहे हैं। करना चाहिए, उत्सव पालन करना चाहिए।
लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आज़ादी की 75 इयर्स होने को आया है और इसके बाद भी क्या इंडिया एक आज़ाद, एक fully free country है? देश आज़ाद बनती है लोगों से, जनता से। किसी भी कंट्री आज़ाद बनती है उस देश की जनता से। अगर उस देश की रहने वाले जनता उस देश में आज़ाद है तब उस कंट्री को आज़ाद कहलाया जाएगा। अब यहाँ पे हमारे पुरखों ने जो अंग्रेजों से लड़कर आज़ादी ली थी उसे सॉवरेनिटी कहते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि इंडियंस ही इंडिया पे रूल करे, कोई फॉरेन कंट्री या गवर्नमेंट यहाँ पे रूल नहीं कर रही है। लेकिन आज के इस वीडियो में सॉवरेनिटी की बात नहीं करूंगा, बल्कि फ्रीडम के बारे में बात करूंगा कि देश में time to time evaluated various important parameters को सामने रखते हुए कि आदौ देश में फ्रीडम है और उस इवैल्यूएटेड इंडिकेटर्स पैरामीटर्स क्या कहती है। So hi guys, my name is Ashraf and you are watching me at my channel Learn It and I welcome you to my channel Learn It. आइए वीडियो शुरू करते हैं। एक्चुअली फ्रीडम क्या है? फ्रीडम एक ऐसी चीज है जिसको continuously time to time evaluate किया जाता है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई लिबर्टी और इक्वलिटी की वैल्यूज ऑन ग्राउंड पर देश की जनता पर कितनी प्रैक्टिकली अप्लाई करी जा रही है। क्या देश की नागरिकों के पास सही मायने में फ्रीडम है, आज़ादी है लाइफ के हर एक एस्पेक्ट्स में? क्या Democracy की सारे मेरिट्स देश की सभी नागरिकों के पास पहुंच रही है, irrespective of caste, religion, region? और उसी चीज़ों को दुनिया भर में अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने अलग-अलग इंडिकेटर्स के द्वारा टाइम टू टाइम इवैल्यूएट करते हैं। सो आइए पहले देखते हैं कि economic freedom index rankings में इंडिया कहाँ स्टैंड करती है। उससे पहले ये जानना जरूरी है कि economic freedom index है क्या चीज़ और इसे मेजर्स कैसे करते हैं। इस इंडेक्स को यूएसए की एक थिंक टैंक, यूएसए के एक एजेंसी द हेरिटेज ऑफ फाउंडेशन ने लॉन्च किया था। इकोनॉमिक फ्रीडम हर एक इंडिविजुअल का फंडामेंटल राइट है कि वो अपना लेबर, अपनी प्रॉपर्टी को कंट्रोल कर सकता है। अगर हमारा, हमारे कोई सोसाइटी इकोनॉमिकली फ्री है तो उसके अंदर हमारे जो लोग हैं वो फ्री है to work, to produce, to consume and invest in any way. और सरकार यहाँ पे फ्रीली अलाउ करती है उन लोगों को या उस इंडिविजुअल की लेबर, गुड्स, कैपिटल को अपने हिसाब से रन करे और सरकार की ज़्यादा रोक टोक नहीं होती है।
Economic freedom basically prosperity लेकर आती है और रिजल्ट में सोसाइटी और देश की इकोनॉमी दोनों प्रोग्रेस करती है। और index of economic freedom जो है वो बेसिकली इसी प्रॉस्पेरिटी को मेजर्स करने की कोशिश करती है। So index of economic freedom 2021 की रैंकिंग्स के हिसाब से टोटल 184 कंट्रीज में से ग्लोबली सिंगापुर टॉप करती है और India की रैंक इसमें आती है 121 आउट ऑफ 184 कंट्रीज और total 40 Asia Pacific region countries की रैंकिंग्स में India की रैंक होती है ट्वेंटी सिक्स्थ रैंक और 2022 की economic freedom index rankings में India की रैंक होती है 131 ग्लोबली और 27th rank among all Asia Pacific region countries. So इस index में India कहाँ स्टैंड कर रही है और लगातार कैसे फिसल रही है वो आपके सामने है। अब बात करते हैं press freedom index में India कहाँ स्टैंड करती है। ग्लोबल मीडिया वॉचडॉग की लेटेस्ट एक रिपोर्ट के अनुसार 2022 वर्ल्ड press freedom index में भारत की रैंकिंग्स 180 देशों में से गिरकर 150 हो गई है। पिछले साल की रिपोर्ट में भारत 142 रैंक में था। नॉर्वे, डेनमार्क और स्वीडन ये वो तीन कंट्रीज है जो इस रैंकिंग्स में टॉप में आती हैं। मीडिया को फोर्थ पिलर ऑफ Democracy कहा जाता है। India is the biggest market for the fourth pillar of democracy. 82,237 से भी ज्यादा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर पूरे देश भर में सर्कुलेट किया जा रहा है और लगभग 700 टेलीविजन न्यूज चैनल्स पूरे भारत में चल रही है। India की हिस्ट्री में मीडिया को देश की सोशियो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल माहौलों में इन्फ्लुएंशियल, पैट्रियोटिक और ट्रस्टवर्दी के रूप से माना गया है। लेकिन पिछले कुछ टाइम से टीआरपी और पेड न्यूज माहौल की इंक्रीज के साथ मीडिया पर ट्रस्ट करना मुश्किल होने लग गया है। पैसे लेकर या फिर एडवर्टाइजमेंट कॉन्ट्रैक्ट लेकर कॉर्पोरेट हाउसेस, सरकार, पॉलिटिकल पार्टियों के बारे में फेवरेबल न्यूज दिखाना, इस तरह की बेईमानी पत्रकारिता बहुत ही आम बात होती जा रही है। रिजल्ट में वो सच नहीं दिखाया जाता है जिससे लोग सफर होते हैं, जो आम जनता के रियल मुद्दे होते हैं, और लास्ट में Democracy हार जाता है। और ऊपर से गिने चुने जो कुछ इंडिपेंडेंट मीडिया पर्सनालिटी है जो सच के लिए खड़ा रहते हैं, सच बोलते हैं, उन्हें धमकाया जाता है, फॉल्स केस में जेल में डाल दिया जाता है। देश में मीडिया की रोल अगर ऐसी रहेगी तो फिर press freedom index rankings में India की रैंकिंग्स नीचे की ओर ही जाएगा ना। अब बात करते हैं Democracy index की। EIU Economist Intelligence Unit Democracy Index में हाल ही के वर्षों में India की रैंकिंग्स में सिग्निफिकेंटली गिरावट आई है। सो ये डेमोक्रेटिक index बेसिकली ये दिखाने की कोशिश करती है कि कौन सी देश एक प्रॉपर Democracy है और कौन सी देश एक कमजोर Democracy, या फिर देश सिर्फ कहने को Democracy है या फिर जो Democracy के मेरिट्स है वो लोगों तक पहुंच रही है कि नहीं।
इन चीज़ों की इवैल्यूएशन ये रिपोर्ट करती है। इस इंडेक्स को वर्ल्ड वाइड बहुत ही इंपॉर्टेंस दिया जाता है। दुनिया भर की कंट्रीज नोटिस करती है कि उनकी रैंकिंग्स क्या है इस डेमोक्रेटिक इंडेक्स में और क्या आती है। सो, यहाँ पे Democracy को इवैल्यूएट करने के लिए पांच पैरामीटर्स को कंसिडर किया जाता है। First, electoral process and pluralism, चुनावी प्रक्रिया कैसी है। दूसरा, फंक्शनिंग ऑफ गवर्नमेंट, सरकार का कामकाज कैसी है। तीसरा, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, नागरिकों की पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन कितनी है। चौथा, पॉलिटिकल संस्कार कल्चर कैसी है। पांचवा, सिविल लिबर्टीज, नागरिक स्वतंत्रता कितनी है। इन पांच पैरामीटर्स को कंसिडर करते हुए, इवैल्यूएट करते हुए देशों को रैंकिंग्स दी जाती है। और India की रैंकिंग्स यहाँ भी नीचे की ओर जाते हुए दिख रहा है। लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अनुसार India ranks 46 in this ranks. अब बात करते हैं ग्लोबल hunger index की। ग्लोबल hunger index में भी India की रैंकिंग्स फिसलती हुई दिख रही है। ग्लोबल hunger index 2021 में 116 देशों में भारत की रैंकिंग्स गिरकर 110 तक आ गई है। 2020 में भारत को 107 देशों में से 94 रैंकिंग में रखी गई थी। इस रिपोर्ट के अनुसार पड़ोसी देश जैसे नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान भी अलार्मिंग हंगर कैटेगरी में है, लेकिन भारत के कंपेयर में अपनी नागरिकों को खिलाने में बेहतर रहे हैं। हालांकि वो अलग बात है कि सरकार ने इस रिपोर्ट को माना ही नहीं। कौन सी सरकार है अपनी इनकॉम्पिटेंस को मानेंगे। हालांकि मेरा यह मानना है कि the first step to resolving a problem is to acknowledge the problem exist. मतलब किसी भी प्रॉब्लम को हल करने का पहला कदम ये होना चाहिए कि ये मानना चाहिए कि प्रॉब्लम एग्जिस्ट करता है। आज की डेट में सरकार द्वारा कई बार कही गई है कि 80 करोड़ लोगों को फ्री में खाना खिलाई गई है, डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। अगर जिस मुल्क में 137 करोड़ के मुल्क में 80 करोड़ लोगों को अगर दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही है, तब तो इसका मतलब आप ही बता दो क्या हो सकता है और क्यों hunger index में India की रैंकिंग्स नीचे की ओर जा रही है। इन सब इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स के अलावा और भी ऐसे कई सारे इंडेक्सेस और रिपोर्ट्स हैं जो दुनिया भर में से एजेंसीज और ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा टाइम टू टाइम रिलीज किया जाता है, पब्लिश किया जाता है, जैसे कि corruption perception index, human development index, global peace जैसे इंडेक्सेस में भी India की रैंकिंग्स लगातार नीचे की ओर फिसल रही है। लेकिन इन सब चीज़ों को लेकर सवाल कौन उठाएगा, बात कौन करेगा? मीडिया तो छोड़ दो, वो तो अलग ही बाजते हैं। अपोजिशन उन्हें तो ईडी ने बिजी कर दिया। अब बचे कौन? हम और आप। जी हाँ दोस्तों, हमें और आपको थोड़ा टाइम निकाल के कुछ टाइम के लिए हिंदू मुस्लिम टॉपिक को साइड में रखे, देश की खातिर, देश के लिए रियल मुद्दे को लेकर सवाल उठाना लाजमी हो गया है। लोग बोलते हैं कि हम इंडियंस ना सिर्फ इंडिया पाकिस्तान मैच के टाइम पे ही अपना नेशनल ड्यूटी निभाते हैं इंडिया को सपोर्ट करके, लेकिन मेरा जो मानना है, मेरा जो नज़रिया है, उससे मेरे को ये लगता है कि हम इंडियंस तीन जगह या सिचुएशंस में ही हम अपने आप को एक सच्चा, ईमानदार, देशभक्त और रेस्पॉन्सिबल सिटीजन की तरह देखते हैं और मानते हैं कि हम हमसे बड़ा कोई देशभक्त है ही नहीं। वो है पहला नंबर वन, जब इलेक्शन के टाइम पे इलेक्शन रैलीज में हमारे अलग-अलग पसंदीदा कैंडिडेट जब अपनी भाषण रखते हैं, तब हमें ये लगता है बस यही है वो जो सबसे बड़ा देशभक्त है और जो इन्हें वोट करेंगे वही सच्चा देशभक्त होंगे, जो बिल्कुल भी सही नहीं होता है। और दूसरा इंडिया पाकिस्तान क्रिकेट मैच के टाइम पे, और तीसरा इंडिपेंडेंस डे आने के बाद सोशल मीडिया में अपना अपना डीपी चेंज करके बस हमें लगता है कि हमने हमारा नेशनल ड्यूटी निभा दिया है, जो एक्चुअल मायने में काफ़ी नहीं होता है। सच्चा देशभक्त, देशप्रेमी यही होता है कि सत्ता पर काबिज पार्टी को क्वेश्चन करे, सरकार की पॉलिसीज को लेकर बात करे, सरकार को बाउंड करे आम जनता के हित में काम करने के लिए, चाहे सरकार में कोई भी पार्टी हो, एनडीए, यूपीए और एनी अदर थर्ड फ्रंट। आज की वीडियो यही तक। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपना राय दीजिए, Facebook पेज को फॉलो कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ Instagram में भी फॉलो कीजिए। Thank you for watching my video. मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज, जय हिंद, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे।